Hello students, very very welcome for this particular video और इस वीडियो में we guys are going to talk about a very very important aspect जो आप लोग भूल जाते हैं अपनी पढ़ाई करते हैं वकद that is focus ठीक है, so focus एक ऐसा word है जो कि हम बहुत daily life में यूज करते हैं और उसका बहुत गलत उप्योग करते हैं on an everyday basis and at this point in time where the paper is just 40 days away it is very very important कि आप सब लोग focus करके पढ़ाई करें तो focus करके पढ़ाई करने का मतलब क्या है इस पे बहुत सारी चीज़ा आती हैं ऐसा नहीं है कि सिरफ एक focus एक बहुत छोटा word है focus में अगर हम बात करें the first step of focusing is कि आप अपने उपर focus करें दूसरे के उपर नहीं, दूसरे के score पे, दूसरी की preparation पे हमें focus नहीं करना है आपका दोस्त क्या कर रहा है, आपकी class का topper क्या कर रहा है उस पे focus करने की जगे है आप अपनी पढ़ाई पे focus करें दूसरा focus point आता है academic point of view से कि मैं किस चीज़ पे focus करूं सर मैं अपने strong topics को improve करूं मैं अपने weak topic को improve करूं जो मैंने पढ़े नहीं है, उन्हें मैं focus करूं किस चीज़ पे मैं focus करूं तो focus अगर हम बात करते हैं academic level पे, जहां पर सरफ आपके पास 40 days बचे हैं, तो it is important कि आप उन topics पे focus करें जो आपको आते हैं जो अब नहीं आते हैं, उन्हें आप ना करें, ज्यादा time उनके उपर ना spend करें focus उधर रखें जहां आपका strong point है, वहाँ number बनाना आपके लिए असान होगा इस समय so that is academic focus and one is mental focus दोनों जब तक clear नहीं होंगे आप vision same नहीं होगी दूसरा या तीसरा इस मगर मैं point add करना चाहूं, जो की आपका academic focus से ही related होगा focus करें जितने questions आप solve करते हैं, अपना focus जो है limited questions पर रखें उनसे सीखने की ज़ादा कोशिश करें rather than की मैं बहुत ज़ादा questions करने की कोशिश करूं पर उन्हें out of focus कर दूं out of focus का क्या मतलब है कि आप solve तो कर रहे हैं आप शाइच सही भी solve करके answer भी निकाल रहे हैं पर आप उससे learning नहीं derive कर रहे हैं बहुत ज़रूरी है कि आप चाहे भले 30 या 40 question ही solve करें एक chapter के, पर उन्हें इतने अच्छे तरीके से करें हर चीज को why this why this and why this तीन level of why में जाके solve करें तब जाके आपकी real learning होगी, so please guys mental focus, academic focus जब दोनों मिल जाएंगे तब जाके strong result बने वाला है that is what you should do फूल जाओ, तुमारी class का topper क्या करता है, तुमारा दोस्त क्या करता है उससे तुमारे score पे अगर कुछ impact होना है तो वो positive नहीं, सिर्फ negative अगर आप academically out of focus जाके पढ़ाई करेंगे जो limited set है, उसको ढंक से नहीं करेंगे, concentrate नहीं करेंगे, तो भी result जो का एक ही effect होने वाला है negative, दोनों में अगर आप notice करें, आप पढ़ाई कर रहे हैं पर result नहीं आएगा that is why focus is very important start exercising focus, इतना असान नहीं है, जितना मैं बोल रहा हूं, मुझे पता है मैं खुद इसके साथ बहुत struggle करता हूं daily focusing is very very important very very important आगर आप बात करते हैं कि मैं YouTube से पढ़ाई करता हूं, तो यार आपको पता है खुद, ठीक है न, आप खुद इसको admit करोगे कि YouTube इस समय आपको focus से बाहर ले जाता है, चाहे वो कोई भी वीडियो चाहे हमारी हो, किसी की भी हो, content तो अच्छा है, पर क्या आप जिस चीज के लिए पढ़ने आए थे आप वही पढ़ रहे हैं क्या आपका topic जो सरफ 10 minute का था, आपने सरफ 10 minute spend करे YouTube पे या फिर आप 10 minute के बाच चाहे पढ़ाई ही कर रहे हैं, आप उस वीडियो को देखके कोई और पढ़ाई की वीडियो पे चले गए but that is called out of focus so if you are out of focus, result will never ever come, so start planning, start focusing so that you can have a improved result, okay guys, so as you guys have been waiting, J007 timings will be revealed tonight they will be revealing, we'll be doing the intro and everything कि J007 का है, J007 का हमारा target था कि जो past questions आते हैं, उन से real learning derive करी जाए, वो हम आज शाम को आपके साथ timing उसका reveal करेंगे schedule बताएंगे, दूसरा MHDCT crash course हमें launch करना था कल, किसी कारण हम details launch नहीं कर पाए कल so we will be revealing crash course details for MHDCD tonight at the same time 9.30 PM, उस समय हम release करेंगे और आपको J007 के बारे में भी उसी समय update कर देंगे, God bless you all, keep working really really hard and I hope you start practicizing this particular word which is essence of the word, focus करेंगे बताएंगे एस झाल झाल